श्री शिवाय नमस्तुभ्यं दोस्तों, हर हर महादेव। यदि आप जीवन में धन से संबंधित किसी भी प्रकार की समस्या से घिरे हुए हों, चाहे वो कर्जे का बढ़ता जाना हो या फिर व्यापार व्यवसाय नहीं चल रहा हो, नौकरी नहीं लग रही हो, किसी भी तरह से लक्ष्मी नहीं आ रही हो, कष्ट बढ़ता ही जा रहा हो, तो उस स्थिति में प्रदीप जी मिश्रा का ये आज का उपाय आपके लिए रामबाण उपाय हो सकता है। इसलिए इस उपाय को ध्यान से सुने। तो चलिए अब सीधे आते हैं आज के इस महा उपाय की तरफ। सबसे पहले आप सभी को ये बता देते हैं कि इस उपाय को आप सिर्फ वैशाख के महीने में ही कर सकते हैं। बताते चलें कि अभी वैशाख का महीना ही चल रहा है, जो कि 23 मई तक रहने वाली है। अतः आप इस उपाय को 23 मई के पहले पहले जरूर कर लें, नहीं तो ये मौका आपको फिर अगले साल ही मिलने वाला है। इस उपाय को करने के लिए सबसे पहले आपको छोटा सा सफेद वस्त्र लेना है। अब सवाल उठता है कि वो सफेद वस्त्र कितना बड़ा होना चाहिए। तो आप अपने हाथ के बीते से 2 बीता नापकर वो वस्त्र ले लें। अब उस वस्त्र के ऊपर आपको 108 चावल के दाने रख देने हैं। ध्यान रखिएगा कि चावल का जो दाना आप सफेद वस्त्र के ऊपर रख रहे हैं वो बिल्कुल साबुत हो, अर्थात वो कहीं से भी खंडित नहीं होना चाहिए। अब आपको एक सफेद पुष्प लेना है और उस फूल को भी उस सफेद वस्त्र पर रख देना है। अगर किसी कारणवश आपको सफेद फूल नहीं मिल पा रहा हो तो उसके बदले आप एक चावल का दाना भी रख सकते हैं। इस स्थिति में कुल 109 चावल का दाना आपने उस सफेद वस्त्र पर रख दिया है। अब आपको इस वस्त्र का, जिसमें चावल और फूल रखे हैं, उसका पोटली बना दें। आशा करती हूँ यहाँ तक की सारी बातें आपको समझ में आ गई होगी। अब इस सफेद पोटली को किसी कटोरी में रख दें और अब उस कटोरी को अपने किचन में वहां पे रख दें जहां आप पीने का पानी रखते हो, या फिर जहां भी पानी का मटका हो या फिर पानी का फिल्टर लगा हो, वहां उस पोटली को रख देना है। अब जरा ध्यान से समझिएगा कि उस पोटली वाली कटोरी को कितने समय तक वहां रखना है। जैसा कि आप सभी को पहले ही बताया जा चुका है कि ये उपाय आपको वैशाख के महीने में ही करना है, तो ये पोटली आपको वैशाख के महीने के किसी भी 3 दिन लगातार वहां पर रखना है। मान लें आपने वैशाख की तृतीया तिथि को ये पोटली अपने परिंडे के पास रख दिया, तो उसे पूरी तृतीया, पूरी चतुर्थी तथा पूरी पंचमी आपको उसे वहीं रखे रहने देना है। अब चौथे दिन उस पोटली को वहां से उठा लें, एक घी का दिया ले लें, साथ में थोड़ा सा मिष्ठान या फल ब्राह्मण के भेंट के लिए रख लें। अब आपको अपने घर के पास के किसी भी शिव मंदिर में चले जाना है।
मंदिर पहुंचकर भगवान शिव के सामने घी का दिया जलाएं और दिया जलाते समय अपनी बात शिव जी के सामने मन ही मन कह डालें। दिया जलाने के बाद आप उस पोटली को तथा साथ में जो कुछ भी फल या मिष्ठान लाए हैं उसे किसी ब्राह्मण या गुरुजन को भेंट में दे दें। अब ब्राह्मण जन का आशीर्वाद लेकर वापस अपने घर आ जाए। बस आपका ये उपाय यहीं पे पूरा होता है। विश्वास करें, महादेव आपकी पैसे से जुड़ी सभी परेशानियों को धीरे धीरे समाप्त कर देंगे। तो दोस्तों, आपको आज का ये उपाय कैसा लगा ये जरूर बताएं। मिलते हैं अगले वीडियो में पंडित प्रदीप जी मिश्रा के ऐसे ही किसी विशेष उपायों के साथ। तब तक के लिए आप सभी को हर हर महादेव।